नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Currentpuri में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, उत्तर प्रदेश में फ्री टैबलेट और स्मार्टफोन योजना चल रही है और दोस्तों इसका जो है अप्लाई ऑनलाइन किया जाएगा, वो कैसे किया जाएगा और किस स्थिति में किया जाएगा और कौन कौन लोग यहाँ पर पहले इसके लिए अप्लाई करने वाले हैं, दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को पूरी जानकारी देने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे हमारा नया आने वाला वीडियो आपके पास पहुँचे सबसे पहले। और दोस्तों अगर आप कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, साथ साथ इंस्टाग्राम पर फॉलो करके पूछ सकते हैं, वहां से दोस्तों मैसेज करके। साथ साथ दोस्तों आप लोगों को ये जो है ईमेल आईडी दिख रही होगी, इस ईमेल आईडी पर जाकर दोस्तों में मेल कर सकते हैं और दोस्तों उसका जो है आपको रिप्लाई दे दिया जाएगा। तो दोस्तों चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर एक दिखा देते हैं, जिसके माध्यम से दोस्तों आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि कौन कौन के लिए यहाँ पर ये जो कॉलेज से लिंक है वो भेजी जा रही है, किसके लिए भेजी जा रही है और इसका जो अप्लाई है वो कैसे किया जा रहा है। पूरा आपको step by step करके दिखाएंगे, क्योंकि प्रूफ के बिना कुछ नहीं बनता है। तो दोस्तों चलिए हम आपको step by step करके दिखाएंगे अभी आखिर आप कैसे इसका जो अप्लाई है वो करेंगे। तो दोस्तों चलिए फटाफट देख लेते हैं। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं स्वामी ब्रह्मानंद महाविद्यालय का दोस्तों ये दिया गया है। दोस्तों इस महाविद्यालय से जो भी है तो दोस्तों वो आराम से अप्लाई कर सकता है। आप लोग दोस्तों यहाँ पर साफ देख सकते हैं, टैबलेट एवं स्मार्टफोन वितरण हेतु जो योजना है उसकी सूचना में महाविद्यालय के BA, BSc, BEd द्वितीय व तृतीय वर्ष के समस्त छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि उत्तर प्रदेश के युवाओं को तकनीकी सशक्तिकरण हेतु टैबलेट स्मार्टफोन का वितरण किया जाना है। इसके संदर्भ में यहाँ पर उपरोक्त में दिया गया है, इसके संबंध में उपरोक्त सभी कक्षाओं के छात्र छात्राएं निम्नलिखित लिंक के माध्यम से अपनी वांछित एवं त्रुटि रहित सूचनाएं दिनांक 3 तारीख 11वां महीना, मतलब जिस दिन आपको लिंक भेजी जाएगी उस दिन से लगभग एक दिन बाद का, मतलब अगर आपको यहाँ पर 5 तारीख को लिंक आई तो 6 तारीख तक यहाँ पर आपका डेटा कंपलसरी तक वहाँ पर दे देंगे आपको डेट, तो 6 तारीख तक आपको भेज देना होगा। मतलब एक दिन यहाँ पर पूरा मिलता है आप लोगों को ये डेटा वहाँ पर भेजने का। तो दोस्तों जब भी आपको लिंक दी जाए और दोस्तों जो वहाँ पर डेट दी जाए, जैसे यहाँ पर ये 3 तारीख दी गई है तो 3 तारीख तक ये डेटा भेज, जिसने भी भेज दिया होगा तो दोस्तों उनका यहाँ पर जो सबमिट हो गया होगा। तो दोस्तों वो भी हम अभी आपको step by step दिखा देंगे। इससे पहले आप ये देख लें, यहाँ पर जो ये लिंक आ रही है पहले किस किस के पास आ रही है। तो ये दोस्तों साफ आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया केवल द्वितीय और तृतीय वर्ष के छात्रों के लिए यहाँ पर आ रही है। जो अभी यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर जिनका चल रहा है, मतलब जिनका भी अभी यहाँ पर प्रथम वर्ष चल रहा है, तो उनके लिए अभी कोई भी लिंक एक्टिवेट नहीं की जा रही है। सबसे पहले द्वितीय और तृतीय वर्ष वालों के लिए यहाँ पर ये 68 लाख जो हैं तो 68 लाख उनमें वितरण हो जाएंगे। इसके बाद जो आपके 32 लाख बचेंगे तो 32 लाख में जो है यहाँ पर जो फर्स्ट ईयर वाले होंगे तो फर्स्ट ईयर वालों को यहाँ पर तब दिया जाएगा।
अभी दोस्तों फर्स्ट ईयर वालों का यहाँ पर कुछ भी नहीं बता रहा है और अभी दोस्तों आप लोगों को इसका कोई भी अप्लाई नहीं करना है। हालांकि दोस्तों ये जो फॉर्म है बहुत से लोग तो यहाँ पर कॉलेज वाले लिंक भेज कर यहाँ पर भरवा रहे हैं और बहुत से कॉलेज से हैं दोस्तों यहाँ पर जो ऑफलाइन फॉर्म है वो प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। ऑफलाइन फॉर्म के थ्रू दोस्तों जब आप अपना डेटा दे देते हैं तो कॉलेज वाले उसी साइट पर, जिस साइट से आप करेंगे उसी साइट पर दोस्तों आप लोग वो साइट नहीं देते हैं और वो अपने आप ही दोस्तों वहाँ पर आपका जो ऑफलाइन फॉर्म है उसे देख देख कर वहाँ पर अपने आप ही फिल करते हैं। तो दोस्तों ये मैंने अभी यहाँ पर हाइड किया हुआ है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ये जो है सिग्नेचर है प्राचार्य के, मतलब जहाँ के भी ये हैं तो वहीं जो भी कॉलेज है तो उसी वहीं के प्राचार्य का ये जो है सिग्नेचर और साथ साथ मुहर यहाँ पर दोस्तों दिया गया है। तो दोस्तों चलिए आपको step by step दिखा देते हैं आखिर आप जो है इसका ऑनलाइन अप्लाई कैसे करेंगे। तो दोस्तों आपके पास जो कॉलेज से लिंक आएगी तो वो लिंक पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली इस फॉर्म पर पहुंच जाएंगे गूगल क्रोम के थ्रू। तो जब उसके थ्रू आप पहुंचेंगे तो दोस्तों सबसे पहले आप जिस भी ईमेल आईडी से वहां पर जो आपका क्रोम होगा उससे लॉगिन होंगे तो वो दोस्तों अकाउंट यहां पर दिखा देगा। जैसे मेरी ये ईमेल आईडी है, मैं इस ईमेल आईडी से दोस्तों यहाँ पर लॉगिन हूँ तो दोस्तों ये दिखा रहा है। अब इसके आगे दोस्तों आपका जो है फॉर्म वो आ गया है। फॉर्म में लगभग 22 से 23 जो है यहाँ पर जो है टोटल दिए गए हैं जो आपको फिल करने हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर ईमेल आईडी मांग रहा है, तो जो भी आपकी ईमेल आईडी हो वो दोस्तों आप यहाँ पर भर देंगे। ईमेल आईडी भरने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो स्टूडेंट का नेम है वो मांग रहा है, यहाँ पर आप क्लिक करके फिर आप अपना स्टूडेंट नेम दे देंगे। यहाँ पर दोस्तों स्टूडेंट नेम है, ये दोस्तों यहाँ पर सभी फील्ड कंपलसरी हैं। तो अभी मैं आपको बताऊँगा आखिर ये कंपलसरी क्यों की गई हैं। तो दोस्तों अभी इसके बाद मांग रहा है जेंडर, जेंडर कौन सा है, मेल है या फीमेल है। इसके बाद यहाँ पर फादर्स नेम, ये भी आप देख सकते हैं कंपलसरी है, भरना है। जो भी यहाँ पर भरना है मतलब बिल्कुल कंपलसरी आपको भरना ही भरना है, कुछ भी यहाँ पर छोड़ना नहीं है। जहाँ पर भी आपको दोस्तों ये डॉट का निशान नहीं होगा वहाँ पर आपको कंपलसरी नहीं होता है। जहाँ पर ये डॉट का निशान होता है तो वहाँ पर दोस्तों आपका ये जो है कंपलसरी होता है। तो इसके बाद मदर्स नेम, अपनी माता का नाम भर देना है। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर से पेस्ट कर लेनी है। जब डेट ऑफ बर्थ पेस्ट कर देंगे इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर भरना होता है, 12 अंकीय आधार नंबर। इसके बाद दोस्तों आपको एक मोबाइल नंबर भर देना होता है। और दोस्तों यहाँ पर आप का मतलब जो ज़्यादातर आप यही करें कि आपका जो आधार में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर हो वही भरें तो कुछ ज़्यादा अच्छा रहेगा, और अन्यथा अगर आप दूसरा भरना चाहें तो दूसरा भी भर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों ईमेल आईडी पुनः मांग रहा है तो पुनः आप वही ईमेल आईडी भर दें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अन्यथा दूसरी भी भर सकते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है। इसके आगे दोस्तों परमानेंट एड्रेस है जो आपका, वो भी दोस्तों आप भर दें। जैसे आपका जो भी एड्रेस है, एड्रेस से लेकर दोस्तों आपका ज़िला है, ज़िला को लास्ट में दोस्तों भर दें। तो दोस्तों परमानेंट एड्रेस मतलब फुल आपको एड्रेस यहाँ पर भर देना है। इसके बाद दोस्तों आपकी तहसील क्या बनती है वो आपको लिख देनी है। अब तहसील के बाद दोस्तों आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेनी होती है। डिस्ट्रिक्ट आप दोस्तों यहाँ पर भर देंगे, यहाँ पर सेलेक्ट नहीं होगी, हालांकि आपको यहाँ पर भरना होगा। जैसे आपके यहाँ पर संत कबीर नगर है तो आप संत कबीर नगर यहाँ पर पूरा भर देंगे। इसके बाद दोस्तों ये जो है पिन कोड भरने के लिए बोलेगा तो दोस्तों यहाँ पर आपको पिन कोड भर देना है।
अब पिन कोड के बाद दोस्तों यहाँ पर नेटिव स्टेट पूछ रहा है, तो दोस्तों आपको नेटिव स्टेट भर देना होता है, मतलब जहाँ आप रहते हैं। बहुत सी जगह ऐसे जैसे कोई एमपी का है और एमपी का जो है वो यूपी में पढ़ाई कर रहा है तो दोस्तों उसे भी मिलेगा, क्योंकि वो यूपी से कर रहा है और उत्तर प्रदेश में ही दोस्तों वो रह रहा है तो उसे भी मिलेगा। तो इस स्थिति में दोस्तों उसका जो आधार कार्ड में है वो नेटिव स्टेट दूसरा होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ना वही जो असली वाला स्टेट है वही भरना है। इसके बाद दोस्तों आपको यूनिवर्सिटी का नेम भर देना होता है, तो आप दोस्तों यहाँ पर यूनिवर्सिटी का नेम भर देंगे। अब इसके बाद दोस्तों इंस्टीट्यूट का कोड भरना होता है। अब दोस्तों कोड कहाँ से मिलेगा, तो दोस्तों आपके पास जो व्हाट्सअप आएगा, व्हाट्सअप पे दोस्तों जो लिंक भेजी जाएगी तो उस लिंक में ही आपका जो कोड है वो भेज दिया जाएगा। जैसे अगर किसी का MP16 है तो यहाँ पर पहले MP फिर 16, इस तरह से दोस्तों आप जो है अपना भर देंगे जो भी कोड वहाँ पर दिया जाए। इसके बाद दोस्तों इंस्टीट्यूट का नेम और एड्रेस आपको भर देना होता है। और इसके बाद स्टूडेंट का एनरोलमेंट नंबर। अब जैसे कोई बीएड कर रहा है तो बीएड में दोस्तों यहाँ पर जो आपने फॉर्म जब फिल किया था तो दोस्तों उसका एक नंबर मिला होगा आपको, जैसे UP इसके आगे 2021-22, तो इसी तरह से दोस्तों जो भी आपको नंबर मिला हो तो वो दोस्तों आप एनरोलमेंट नंबर यहाँ पर फिल कर देंगे। ये दोस्तों आपको कॉलेज वाले नहीं देंगे बीएड का। अगर आप बीए या बीएससी या कुछ भी कर रहे हैं तो इसका दोस्तों आपको कॉलेज वाले ही देंगे, क्योंकि बीए और बीएससी फर्स्ट ईयर में लगभग बहुत से कम ही कॉलेज होते हैं जो एनरोलमेंट नंबर दे देते हैं, और जो बीए बीएससी का है वो लगभग सेकेंड ईयर में ही मिल पाता है। तो दोस्तों आप अपने कॉलेज से जो भी सेकेंड ईयर है फाइनल में है, तो फाइनल वालों को तो पहले से पता होगा, लेकिन जो सेकेंड ईयर में है वो यहाँ पर कॉलेज से पता करके यहाँ पर अपना एनरोलमेंट नंबर भरेगा। इसके बाद दोस्तों आपको नेम ऑफ कोर्स भर देना है, हायर एजुकेशन, मतलब जो सबसे आपकी उच्चतम शिक्षा है। जैसे आप बीएड अगर अभी आप कर रहे हैं और दोस्तों इससे पहले आप बैचलर ऑफ आर्ट्स कर चुके हैं, मतलब बीए कर चुके हैं, तो यहाँ पर आपको बैचलर ऑफ आर्ट्स भर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको लेवल ऑफ कोर्स, मतलब जो ये कोर्स आपने ऊपर वाला ये किया था ये किस लेवल का था, तो ये ग्रेजुएशन लेवल का था, तो यहाँ पर ग्रेजुएशन भरा जाएगा। अभी दोस्तों जो फर्स्ट ईयर वाले करेंगे, तो जिनका अभी बीए बीएससी या कुछ भी फर्स्ट ईयर में है, तो दोस्तों वो लोग यहाँ पर ऐसा कुछ भरेंगे कि अभी यहाँ पर जो फॉर्म आएगा कुछ अपडेटेड फॉर्म आएगा, उसमें इसमें से बहुत सारे जो ऑप्शन है वो नहीं होंगे। अब इसके बाद आपने यहाँ पर देख दोस्तों दे रखा है, आपने यहाँ पर किसमें इंट्रोल किया रखा है, मतलब किसमें आपने एडमिशन ले रखा है, तो BSc, BCom, BA, MSc, MCom, MA, BTech, MTech, BBA, MBA, MBBS, MD, इनमें से अगर किसी में ले रखा है और इसके अलावा अगर किसी में ले रखा है तो दोस्तों वो आप सिंपली यहाँ पर भर देंगे। जैसे आपने बीएड में ले रखा है तो दोस्तों आप यहाँ पर बीएड भर देंगे। अब इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर करंट कोर्स का ईयर दोस्तों आपको यहाँ पर भर देना होता है, मतलब कौन सा ईयर है आपका, सेकेंड ईयर है या फाइनल है या फर्स्ट ईयर है, ये दोस्तों आपको भर देना होता है। इसके बाद दोस्तों आपसे यहाँ पर 4 सब्जेक्ट पूछ रहा है। अब 4 सब्जेक्ट दोस्तों यहाँ पर अभी जो सेकेंड ईयर फाइनल वाले हैं इनके पूछ रहा है, तो इन्हें अभी यहाँ पर 4 सब्जेक्ट भरने होंगे और चारों सब्जेक्ट भरने के बाद दोस्तों अभी यहाँ पर इनको सबमिट कर देना होता है।
अगर दोस्तों आपका फॉर्म में कुछ भी गड़बड़ हो गया है तो दोस्तों हालांकि वो तो जैसे अगर सब्जेक्ट 4 था, यहाँ पर आपने कुछ भर रखा था और ये गलत हो गया तो इसे बैक बटन से आकर फिर से आप इसे सही कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप अपना पूरा फॉर्म क्लियर करना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्लियर फॉर्म दिख रहा होगा। दोस्तों आप सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देंगे क्लियर फॉर्म पर। तो क्लियर फॉर्म पर जब आप क्लिक कर देंगे दोबारा सर्चिंग लेकर दोस्तों यही इस तरह का इंटरफेस फिर से खुल कर आ जाएगा, मतलब पूरा जो फॉर्म है आपका क्लियर हो जाएगा। और दोस्तों आप इसके बाद जब सबमिट कर देंगे तो ये दोस्तों जो आपकी जानकारी है ये दोस्तों आपकी जो है सबमिट हो जाएगी और दोस्तों आपका जो अप्लाई है इसका आराम से हो जाएगा। अभी दोस्तों मैंने आपको बताया ये जो है केवल सेकेंड ईयर और फाइनल वालों के लिए है। सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर, जैसे BA BSc कर रहे हैं तो सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर वालों के लिए अभी दोस्तों ये दिया गया है। तो दोस्तों फर्स्ट ईयर वालों के लिए भी जल्द ही गुड न्यूज़ निकल कर आएगी। तो जब भी यहाँ पर फॉर्म फिल करना बताया जाएगा तो मैं दोस्तों आप लोगों को बता दूंगा। और दोस्तों जिसके भी कॉलेज से लिंक नहीं आया हो तो दोस्तों वो अपने कॉलेज से संपर्क करके लिंक के बारे में पूछ सकते हैं, आखिर मेरे को लिए जो लिंक है वो कब तक एक्टिवेट की जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye and take care.